अध्यात्मी जटिल इस वज़े से लगता है क्योंकि ये है नहीं, ये बहुत सा रल है, ये सिर्फ इस एक वज़े से जटिल लगता है, सिर्फ एक वज़े से, आप जितनी ज़ादा कोशिश करते हैं, उतने ही ज़ादा मजबूत होते जा रहे हैं, लेकिन अगर आप कोशिश न करें तो कोई रास्ता नहीं है अगर आप ये समझ जाएं तो आप देखेंगे कि आपका ध्यान अलग-अलग आयामों में विखसित हो जाएगा शून यानि रिक्तता, खलीपन वो एक चीज जो आप अपने जीवन में नहीं चाहते, आप खलीपन नहीं चाहते अपने जीवन में आप ये जो सारी दिक्कतें उठा रहे हैं, शिक्षा, परिवार, प्रोफेशन, पैसा, समस्याएं, सब कुछ किसी तरह आप ये पक्का करना चाहते हैं कि आपका जीवन खाली नहो आप बस इतना ही करने के कोशिश कर रहे हैं किसी भी कीमत पर आप ये देखना चाहते हैं कि आपका जीवन खाली नहीं है आपको परिशानी से अतराज नहीं है, लेकिन आप नहीं चाहते कि ये खाली हो लोग अपने जीवन में इतने सारे दर्द को नियोता इसलिए दे रहे हैं बस खालीपन से बचने के लिए क्योंकि खालीपन सबसे बड़ा जहर है आप नहीं चाहते कि आपका जीवन खाली हो लेकिन अगर आप जानबूज कर खाली हो जाएं तो वही जीवन कामरित है बस इसलिए शूनि ध्यान है शूनि यानि खुद को बाहर करना अगर आप खुद को अपने जीवन से बाहर करने की कला में महरत हासिल कर लें तो सिर्फ पंद्रा मिनिट के शून उसे ही आत्मग्यान हो सकता है लेकिन ऐसे इनसान बहुत कम होते हैं जो खुद को बाहर करने के लिए तैयार है ऐसी चीजें सिर्फ तभी आती हैं जब उनमें समर्पन की एक गहरी भावना हो समर्पन की और उनके मदद किये बिना यह संभव नहीं हैं लेकिन दुरलव है यह हर एक इनसान के लिए संभव है लेकिन लोग जब लोग ध्यान को बेहतर तरह से जीने की एक तर्कीब के रूप में उप्यूब करते हैं तो खुद को बाहर करने का सवाल ही नहीं उड़ता है न इसे आप अपने लिए एक रें हैं आप अपने खुशहाली के लिए ध्यान कर रें ये अपने आप में ही एक हार है लेकिन अगर मैं लोगों से कहूँ बस ध्यान कीजिए जरूरी नहीं कि इससे कोई खुशाली आए तो ज्यादा तर लोग कभी ध्यान नहीं करेंगे तो हम खुशाली के बारे में बात कर रहे हैं आपको होने वाले फाइदों के बारे में बात कर रहे हैं जो खुशाली को हराने वाली बात है अध्यात में जटिल इस वज़े से लगता है क्योंकि ये है नहीं ये बहुत सरल है ये सिर्फ इस एक वज़े से जटिल लगता है सिर्फ एक वज़े है क्योंकि मैं खुद को विलीन करने जा रहा हूँ तो आप किसी और की तुलना में और ज़्यादा मजबूत हो जाते हैं। आपको मेरी बात समझ में आ रही है। आप जितनी ज़्यादा कोशिश करते हैं आप उतने ही ज़्यादा मजबूत होते जा रहे हैं। लेकिन अगर आप कोशिश ना करें, तो कोई रास्ता ही नहीं है, बस ये कला, ये जुगत सीखनी होगी, कोशिश करना, लेकिन इसकी परवाह न करना की क्या हो रहा है, ये ही ध्यान का सार्थत्व है, अगर आप बस ये समझ लें, कि जो कुछ भी होता है, आपको उससे कोई दिक्कत नहीं है, फिर धीरे धीरे आप उससे बाहर हो रहे हैं, आप पोशिश करने की प्रक्रिया से बाहर नहीं हो सकते, लेकिन आप उससे पैदा होने वाले फल से बाहर हो सकते हैं, है न? अगर आप इसे दूर कर दें, आपके साथ कुछ होने की जरूरत नहीं है, कोई फाइदा नहीं चाहिए होगा, भले ही आपको यातना दे, आप फिर भी हर दिन बैठेंगे, अगर आप में ये भावा गया, तो आप देखेंगे कि आपका ध्यान अलग-अलग आयामों में व पाइदा दिये बिना उन्हें प्रेरित नहीं कर सकते, कोई भी ध्यान नहीं करेगा, अगर आप उनसे कहें कि आपको मिलेगा कुछ नहीं, बस ध्यान कीजिए, तो यहीं पर ध्यान से मित हो गए हैं। शून यानि एक ऐसा आयाम जो भौतिक नहीं है, या वो जो असीमित है, यह सबसे कीमती चीज़ है, लेकिन इसे समझने के लिए भी थोड़ी सुक्ष्मता की जरूरत होती है। अगर आप बस निर्देशों का पालन करें और बैठ जाएं, तो शारिरिक स्तर पर बदलाव हो रहे हैं, जो साफ तोर पर आगे की और एक कदम है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता की आप क्या करते हैं, आप किस तरह का अभिहास करते हैं, शून्य का वास्ताव में कोई विकल्प नहीं है। पंदरा मिनट के शून्य से ही आत्मग्यान हो सकता है। आपकी सामान्य समझ में ये सबसे बड़ा जहर है, लेकिन आप इसे पी कर देखिए, ये सबसे बड़ा अमृत है। अगर आप खाली हो जाएं, तो इसी में सब कुछ समाया हुआ है।